हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो का टॉपिक है दोस्तों कि कुवैत में जो partial curfew चल रहा है वह कब ख़त्म होगा, क्योंकि ये curfew ख़त्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तभी जो लोग पेंडिंग में है, वेटिंग में है कि वो लोग बाहरी देशों से कुवैत में आएंगे और काम करेंगे, उनके लिए partial curfew ख़त्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। जी हाँ, क्योंकि स्टोर और ऑफिस वगैरह जो 24 घंटे खुलने थे, वो रेस्टोरेंट लाइन वगैरह, शॉपिंग मॉल्स जो रात को 24 घंटे, 18 घंटे, 16 घंटे खुले थे, वो partial curfew की वजह से सिर्फ 8 घंटे खुला करते हैं। जिसकी वजह से दोस्तों जहां पर उन लोगों को 40 का स्टाफ चाहिए होता है 24 लोगों के लिए, तो 8 घंटे जब वो खुलता है उनको वो सिर्फ 20 स्टाफ के साथ, 20 वर्कर के साथ काम चला लेते हैं दोस्तों। तो ये partial curfew ख़त्म होगा तो जो लोग इस भयंकर बीमारी की वजह से कुवैत छोड़कर जा चुके हैं, उनकी जगह जो खाली हो गई हैं दोस्तों, जो वैकेंसीज हो गई हैं अच्छी कंपनियों में, जो लोकल कंपनियां थी वो तो कुछ बंद हो गई हैं दोस्तों, लेकिन जो रजिस्टर्ड बड़े लेवल की इंटरनेशनल कंपनी है वहाँ अभी भी लोगों की ज़रूरत है। और जैसे ही दोस्तों अभी तो स्पेशल फ़्लाइट के ज़रिए लोग बाग कुवैत से अपने अपने देशों में जा रहे हैं, क्योंकि कुछ लोगों ने मन में बना लिया है कि अब दोस्तों ऐसी अगर बीमारियां आती रहीं तो अपने देश में ही काम करना ठीक है, बाहर आने का कोई फ़ायदा नहीं है। और दिक्कत ये भी है, जहां पहले 4-5 महीने पहले लोग बागों की तनख्वाह 50,000 60,000 होती थी, वो तनख्वाह अब घटकर दोस्तों 30-40 हज़ार रह गई है। 50-60 हज़ार दोस्तों बोनस इंसेंटिव वगैरह मिला के जिन लोगों की होती थी, अब वो 40,000 45,000 पे आ गए हैं। तो ऐसी तनख्वाह अगर आपके पास दोस्तों एजुकेटेड हो तो आपको आपकी कंट्री में भी मिल सकती है। आते हैं partial curfew पर। Partial curfew दोस्तों ये था कि कुवैत की गवर्नमेंट 20 दिन के लिए 15 घंटे का curfew, मतलब 15 घंटे के लिए ओपन कर देती थी कुवैत, और बाकी के 9 घंटे curfew लगा रहता था। उसके बाद कुवैत गवर्नमेंट ने फिर बदलाव कर दिया कि 20 घंटे के लिए ओपन कर दिया, 5 घंटे curfew लगा रहेगा। अब जो दोस्तों ये जो 5 घंटे जो बंद रहता था, जो घर से कोई बाहर नहीं निकलता था, वो 30 अगस्त को, आने वाली 30 अगस्त को दोस्तों ये partial curfew जड़ से ख़त्म हो जाएगा, कुवैत पहले की तरह हो जाएगा। यहाँ जो रेस्टोरेंट 24 घंटे खुलते थे वो 24 घंटे खुला करेंगे, जो शॉपिंग मॉल 24 घंटे खुलते थे वो 24 घंटे खुलेंगे, जो किराना की दुकानें, फूड वगैरह, छोटे-छोटे मॉल्स जहाँ पे सब कुछ खाने वगैरह के मिलता है वो भी खुलेगा, पेट्रोल पंप से लेकर सब कुछ यहाँ पर अब 24 घंटे खुलने लगेगा। बाकी जो गवर्नमेंट की हिदायतें हैं, जो उन्होंने रूल्स बना रखे हैं कि 24 घंटे तो आप खोलोगे लेकिन भीड़ इकट्ठी नहीं करोगे, जो डिस्टेंस का रूल कुवैत गवर्नमेंट ने दिया है वो फॉलो होगा। अच्छी खबर इसके अंदर दोस्तों ये है कि कुवैत में अब सब 24 घंटे हो जाएगा तो लोगों की ज़रूरत होगी, लोगों की ज़रूरत यहाँ पर बढ़ेगी तो वैकेंसीज निकलेंगी, और वैकेंसीज निकलेंगी तो जो भाई लोग बाहर से यहाँ आना चाहते हैं उनके लिए दोस्तों बहुत अच्छी खबर है। तो Kuwait curfew 30 अगस्त को ख़त्म हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद कुवैत भी नॉर्मल 24 घंटे के लिए ओपन हो जाएगा, आप कहीं भी आना जाना कर सकते हैं। आने भी वाले दिनों में और भी नियमों में बदलाव दिखेंगे, पर दुआ यही करते हैं कि पहले की तरह सब कुछ ठीक हो जाए, सब लोग हेल्थी रहें, अपने परिवार की सपोर्ट करें, अच्छा पैसा कमाएं, उनकी सहायता करें और ज़िंदगी में बहुत खुश रहें। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और मेरी प्लेलिस्ट में जाके आप और नौकरियों की वीडियोस देख सकते हो। Thank you so much.